जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे किड्स वीडियोज़ बनाने के लिए kinemaster में किड्स रिलेटेड फॉन्ट कैसे ऐड कर सकते हैं। जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, हमने kinemaster में यहाँ पर आपको दिखाने के लिए कुछ फॉन्ट फॉर्मेट ऐड किया हुआ है, जहाँ पर आप देख सकते हैं एक एप्पल को ही कितने फॉन्ट में लिखा गया है। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि kinemaster में इस तरीके का फॉन्ट ऐड करने के लिए आप फॉन्ट कहां से और कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए सीखते हैं। उसके पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहेंगे। मैं हूं सुजय और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Sujay Infotech. अब तक भी आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार देर किस बात की, इसी तरह के और सारे वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिए। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले कि आप इस तरीके के फॉन्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको बता दें दोस्तों, हमने पहले एक वीडियो बनाया हुआ है और उस वीडियो में हमने पहले ही बताया है कि आप किड्स रिलेटेड फॉन्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। एक मेरा दूसरा चैनल है, शायद आप में से बहुत सारे लोग जानते भी होंगे, सुजय कुमार नाम से। उस चैनल पर हमने उस वीडियो को अपलोड किया है। तो सिंपल आप आएंगे अपने मोबाइल फ़ोन के यूट्यूब पर और यहाँ पर सर्च करेंगे, सॉरी सर्च करेंगे font by Sujay Kumar, sorry kids font by Sujay Kumar, kids font by Sujay K U M R. जैसे ही आप सर्च करेंगे kids font by Sujay Kumar तो आपके सामने जो मेरा वाला वीडियो है फर्स्ट में ही आ जाएगा देखने को। इस वीडियो में बताया गया है कि आप बच्चों से रिलेटेड जो फॉन्ट यूज़ किया जाता है वीडियोज़ बनाने में या फोटोज़ बनाने में, उस तरीके का फॉन्ट आप बिल्कुल फ्री में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपल आप इस वीडियो पर क्लिक करेंगे, इसमें बताया गया कि आप पिक्सल लैब में कैसे इस तरीके का फॉन्ट ऐड कर सकते हैं।
में कैसे install कर सकते हैं। उसके पहले।
फिलहाल हम आपको बता रहे हैं कि आप kinemaster में कैसे इस तरीके के फॉन्ट को यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपल आप हमारे इस वीडियो पर क्लिक करेंगे, उसके बाद सिंपल इसका जो डिस्क्रिप्शन है उसमें आप जाएंगे नीचे, नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक फॉन्ट का लिंक मिल जाएगा। तो सिंपल आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप इस डाउनलोड का जो ऑप्शन दिया गया ड्राइव वाला, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये डायरेक्ट आपके जो गूगल ब्राउज़र है, ये क्रोम ब्राउज़र है, उसमें रिडायरेक्ट कर देगा। करने के बाद यहाँ पर टॉप में आप देखेंगे तो आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपल आप इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी ईमेल लॉगिन है वो सेलेक्ट करने के लिए पूछा जाएगा। तो सिंपल आप सेलेक्ट करके उसे ओके पर क्लिक करेंगे। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ओपन फाइल का एक ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपल आप माई फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फाइनली ये जो फॉन्ट है आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपको बता दें कि यह फॉन्ट जी फाइल में है, तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा और नीचे आपको एक एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपल आप इस एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करेंगे। एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड मांगा जाएगा। तो पासवर्ड के लिए आपको बता दें कि पासवर्ड आपने जो अभी वीडियो में क्लिक किया जहाँ से फ़ॉन्ट डाउनलोड हुआ, उसी वीडियो के जो कमेंट बॉक्स उसमें पिन किया गया है पासवर्ड। तो आप उस वीडियो के कमेंट बॉक्स में से पासवर्ड को देख लीजिएगा और सिंपल आप यहाँ से इसे एक्सट्रैक्ट करके खोल लीजिएगा। तो चलिए हम पासवर्ड को ऐड कर लेते हैं। सिंपल पासवर्ड ऐड करने के बाद आप इस एक्सट्रैक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो फाइल है कुछ इस तरीके से बोलेगा, ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। यहाँ पर रीनेम के लिए पूछ रहा है तो हम यहाँ पर रीनेम कर देते हैं।
तो जैसे आप एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में एक फ़ाइल बन जाएगा जिसका नाम होगा किड्स रिलेटेड फॉन्ट और ये सारे फॉन्ट उसी फाइल में देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए आप चलते हैं, बताते हैं आपको कि kinemaster में कैसे ऐड करना है। तो सिंपल इसके बाद आप आएंगे अपने मोबाइल फ़ोन के kinemaster में। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इनको पहले से ऐड कर रखा था। kinemaster में आने के बाद सबसे पहले आप इस क्रिएट न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सोलह इंटू नाइन का रेशियो सेलेक्ट कर लेंगे। हालांकि आप कोई भी ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप एक बैकग्राउंड ले लेंगे। उदाहरण के लिए हम आपको यहाँ पर एक वाइट कलर का ही बैकग्राउंड ले लेते हैं। बैकग्राउंड लेने के बाद सबसे पहले आप इस लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर टेक्स्ट लिखा हुआ है इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से कुछ भी लिख लेंगे। जैसा कि हम यहाँ से अपना नाम ही लिख लेते हैं। उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले आप इसका कलर चेंज कर लेंगे। जैसा कि हम यहाँ से रेड कर लिए। रेड करने के बाद अब इसका थोड़ा साइज बढ़ा लेंगे, हम बढ़ा लेते हैं ताकि आपको दिखने में अच्छा लगे। उसके बाद इस फॉन्ट ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो टॉप में आपको यहाँ पर एक प्लस का आइकन देखने को मिलेगा। तो सिंपल आप इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपके मोबाइल फ़ोन का फाइल खुल जाएगा। अगर फाइल नहीं खुलता है तो आपको टॉप में थ्री लाइन दिखने को मिलेगा। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप ध्यान से देखेंगे तो नीचे आपको एक ऑप्शन दिखने को मिलेगा माई फाइल करके या इंटरनल स्टोरेज करके। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद फिर से आपको इंटरनल स्टोरेज का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ से आपके मोबाइल फ़ोन के वो सारे फाइल दिख जाएंगे। तो यहाँ से आपको उस फाइल को देखने है जिस फाइल का नाम था kids related font by Sinfotech. तो चलिए हम उस फाइल को देख लेते हैं। तो ये रहा वो फाइल। इसी फाइल में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक और रिप्लेस करके फाइल बनाया जिसका नाम है kids related font by Sujay Infotech, sorry Sinfotech. Simple आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर वो सारे फॉन्ट आ गए हैं। तो इन सभी फॉन्ट को आपको कुछ इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। उसके पहले आपको बता दें कि वही फॉन्ट kinemaster में लेगा जिसके लास्ट में डॉट टी टी एफ होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं लगभग सभी फॉन्ट के जो लास्ट में आपको डॉट टी टी एफ लिखा गया है वो यानी कि टी टी एफ फॉर्मेट में वही फॉन्ट kinemaster में लेगा। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो सिंपल इस तरीके से ऑल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद डन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप डन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लगभग सारे फॉन्ट ऐड हो जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ दो फॉन्ट को यहाँ पर छांट दिया गया है क्योंकि इसका जो लास्ट फॉर्मेट है वो W O O F F है, यानी कि ये टी टी एफ फॉर्मेट में नहीं, इसलिए इसे kinemaster fail to install बता रहा है। तो सिंपल यहाँ से आप ओके करेंगे। यहाँ पर लगभग सभी फॉन्ट ऐड हो चुके हैं, केवल दो फॉन्ट ऐड नहीं हुए। अब आप इस फॉन्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि हमने वहाँ पर सुजय लिखा था, तो यहाँ से आप सबसे पहले तो आपको बता दें कि आपके मोबाइल फ़ोन में एक माई फॉन्ट नाम का फोल्डर में ऐड हो जाएगा। उसके बाद अब आप इस फॉन्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि हम इस फॉन्ट को सिलेक्ट कर लिए और ओके पर क्लिक किए तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लिखा करके आ गया। ठीक इसी तरीके से आप चाहते हैं इसे दूसरे फॉन्ट में करना तो सिंपल हम यहाँ से इसे कर लेते हैं डुप्लीकेट और फिर से इस ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फिर से हम माई फॉन्ट वाले ऑप्शन में आएंगे तो यहाँ पर हमें और बहुत सारे फॉन्ट देखने को मिल जाएंगे जिसे हमने हाल ही में यहाँ पर ऐड किया है।
हम यहाँ से इसका कलर चेंज कर लेते हैं। ठीक इसी तरीके से हम कर लेते हैं इसे डुप्लीकेट और इस ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हम हमें यहाँ पर और बहुत सारे फॉन्ट दिखने को मिल जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप kinemaster में अपने मनपसंद फॉन्ट को ऐड करके अपने वीडियो को एडिट कर सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार से। आपको बता दें कि इस फॉन्ट का इस्तेमाल आप केवल kinemaster में नहीं, किसी भी एप्लीकेशन, किसी भी सॉफ्टवेयर या मोबाइल एप्लीकेशन या वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशन, किसी भी जगह आप लिखने के लिए इस तरीके के फॉन्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसी फॉन्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ यही जानकारी थी जो कि हमने आपके साथ शेयर की कि kinemaster में आप किड्स रिलेटेड फॉन्ट कैसे यूज़ कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इसी तरह के और सारे वीडियोस के लिए चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए।